दोस्तों, क्या सोना एक अच्छा इन्वेस्टमेंट asset है और अगर हाँ तो उसको कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, आइए जानेंगे इस वीडियो में। मेरी शादी हुई थी 2007 में। उस पॉइंट पे, क्योंकि शादी के दौरान ही सोने की याद आती है, कम से कम हमारे परिवार में ज़्यादा पैसे नहीं थे तो उसी पॉइंट पे सोना खरीदना था। तो मुझे याद है हमने आठ हज़ार रुपये तोले का सोना खरीदा था। आज की डेट में सोना फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का हो चुका है। जब कभी भी कोई इंग्लिश में नंबर्स बोलता है ना, उसका मतलब ये है कि उनको हिंदी में नहीं आता बोलना। फोर्टी एट मतलब अड़तालीस, हाँ अड़तालीस हज़ार रुपये का सोना हो चुका है, which means चौदह साल में सोना छः गुना बढ़ चुका है। And that is a return of about fourteen percent per year. आपके प्यारे मम्मी पापा के एफडी से अराउंड तीन गुना ज़्यादा। तो सोना is a very interesting investment asset. अब सोना इन्वेस्टमेंट का एक डिवाइस बना भी कैसे? अगर आप इसमें रुचि रखते हैं <clears throat> तो मैं थोड़ा बहुत सोने की हिस्ट्री के बारे में बताऊंगा, otherwise you can skip to the next section. तो जब पैसा नहीं आया था ना, जो पेपर पैसा था, almost everything was traded as per gold. तो एक्चुअली जब करेंसी आई थी तो करेंसी की पूरी बुनियाद ना दोस्तों सोना थी, which meant कि अगर सरकार आपको सौ रुपये का एक नोट पकड़ाती थी और बोलती थी कि ये कागज़ के पन्ने को तुम सौ रुपये मान लो, तो it was only possible क्योंकि आपने सरकार को सौ रुपये वर्थ सोना दिया था और फिर सरकार ने अपने ठप्पे के साथ आपको एक रिसीट दी विद सेड कि आपने हमारे यहाँ सौ रुपये का सोना जमा किया है, तो ये लीजिए एक नोट सौ रुपये का। अब इस नोट को लेके आप आगे जाकर जो भी कुछ खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। आपको अब वो सौ रुपये का सोना लाद के कहीं जाना नहीं है, उसको छोटे-छोटे हिस्से नहीं करने हैं कि भाई पाँच रुपये की चाय लेनी है तो मैं पाँच रुपये का सोना किसी को काट के दे रहा हूँ, because physically it's not possible. So for the longest time दुनिया में जो पूरा पैसा था that was pegged to gold. Actual gold reserves थे in governments which used to then translate into actual currency which was floating in the market. तो इसके चलते सोना became a very valuable asset because जो भी ये कागज़ के पन्ने थे जिसको हम नोट या रुपए बोलते थे, उनकी एक बुनियाद थी और वो बुनियाद थी सोना।
And that is how gold became a great investment asset. फिर आया स्टॉक मार्केट, जहाँ कंपनीज ने स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना, कंपनीज ने अपने स्टॉक्स लिस्ट करने शुरू किए, लोगों ने खरीदने बेचने शुरू करे, but it seemed like up in the air. So अगर आप हिस्टोरिकली देखेंगे तो जब कभी भी स्टॉक मार्केट नीचे जा रही होती है या डूब रही होती है, नेगेटिव रिटर्न्स दे रही होती है, तो सडनली लोग सोना खरीदना शुरू करते हैं, because they go back to the thing कि ओ भाई इसमें तो थोड़ी सी बैंड बज गई है, यहाँ तो रिटर्न्स कम जा रहे हैं, so what is the physical thing that I can hold on to that will safeguard my dip in the stock market? Gold. And that's why over several years gold remains a really good investment asset. अगर आप अपने ट्वेंटीज़ में हैं तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एलोकेशन इक्विटी में डालें, लेकिन सोने में भी डालें। जैसे जैसे आप थोड़े बुजुर्ग होते जा रहे हैं या थोड़ा सा सेफ खेलना चाहते हैं, आपका रिस्क प्रोफाइल चेंज हो रहा है, तो you can start investing in gold. The other thing that really works for gold is, कम से कम हिंदुस्तानी कल्चर में गोल्ड की बहुत ज़्यादा अहमियत है, because gold is not just looked at as investment. हम दुनिया का नंबर वन देश है from a gold consumption perspective, लेकिन वो सब कुछ हम इन्वेस्टमेंट के लिए तो यूज़ नहीं करते हैं। There is a lot more use of gold. Gold को हम अपने बच्चों की शादी में यूज़ करते हैं, गिरवी रखते हैं ताकि हमें उसके बेसिस पे लोन मिल पाए, बेच देते हैं कभी भी ज़रूरत हो ताकि उसके वजह हमें पैसे मिल पाए, हम अपने jewellery में इन्वेस्ट करते हैं gold. So there are multiple shapes and form of how gold is used in an Indian setup in the Indian culture. And that is why gold is not just an investment asset, it is also a lifestyle product. And इसके चलते I would strongly recommend कि आपका एक certain percentage based on your age should be devoted towards investing in gold. Gold कैसे खरीदा जाए, फिजिकल गोल्ड क्यों मेरे हिसाब से सही नहीं है, how can you actually move to digital gold, वो सारी चीज़ें जानेंगे इस वीडियो में। फिजिकल गोल्ड, फिजिकल गोल्ड में नेचुरली जैसे मैंने बताया थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम नंबर वन कि वो फिजिकल है, मतलब एक एक्चुअल फिजिकल प्रोडक्ट है, तो उसको आपको कहीं लेना होगा, कहीं स्टोर करना होगा, तभी लॉकर्स में सोना पड़ा हुआ है, तिजोरियों में सोना पड़ा हुआ है, घर में कहीं सोना पड़ा हुआ है, वो चिंता है कि भाई कहीं खुदा, खुदा ना खास्ता चोरी हो जाए या कुछ हो जाए, कितनी आप jewellery बनाएंगे, so on and so forth. So there is this natural physical limitation कि आप कितना फिजिकल सोना खरीद सकते हैं। नंबर टू, खरीदने के लिए भी जो छोटे से डेसिमल पॉइंट्स होते हैं वो ज़्यादा लुक्रेटिव नहीं है। आप 10 ग्राम नहीं खरीद सकते, एक ग्राम खरीद लीजिए, एक ग्राम से कम बहुत मुश्किल हो जाता है। आपके पास शायद आप एक स्टूडेंट हैं, सिर्फ 300 या 400 रुपये हैं, 300-400 रुपये का सोना आपको कोई देने नहीं वाला है, लोग आपको हंस के दुकान से बाहर निकाल देंगे। तो इट इज़ नॉट फीजिबल कि जितना आपका एक्चुअल अमाउंट है उतने का ही आप फिजिकल सोना खरीद सकते हैं। थर्ड, प्योरिटी पे हमेशा एक क्वेश्चन मार्क रहता है। हाँ, हम सबके एक फैमिली ज्वेल फैमिली ज्वेलर्स हैं, लेकिन सबके तो नहीं होते हैं। If you are a student और if you have just started working, आप अपने होम सिटी में नहीं हैं, मम्मी पापा को नहीं बोलना है कि मेरे को सोना खरीद के दे दो, क्योंकि है वो चिक चिक क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, एफडी में पैसा क्यों नहीं डाल रहे हो, all of those things. So you want to do it on your own, लेकिन you don't know who to trust, you don't know whether that gold is pure, तो वो एक डाउट रहेगा। And then the most important thing जो मुझे सबसे ज़्यादा इरिटेट करती है, मेकिंग चार्जेस। हिंदुस्तान में ना गोल्ड की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब भी हम गोल्ड या सोने के बारे में सोचते हैं तो हम सिर्फ jewellery के बारे में सोचते हैं या बार्स, उसके बीच में तो हम कुछ सोचते ही नहीं। गोल्ड एक कमोडिटी है, एक मेटल है, एंड उसमें आपको मेकिंग चार्जेस नहीं देने चाहिए for you to buy gold, क्योंकि आप jewellery नहीं ले रहे हैं, आप एक इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। And that is why very very important कि फिजिकल गोल्ड की जो लिमिटेशंस हैं उसको आप समझें, उसको आप जानें, एंड उसके चलते आप एक स्मार्ट न्यू एज कंज्यूमर के जैसे अपना माइंडसेट टुवर्ड्स गोल्ड शिफ्ट करें टुवर्ड्स digital gold. अब digital gold इतना एक्साइटिंग क्यों है? क्योंकि what has happened is over the last few years people have realized कि यार सोना तो एक्चुअली फिजिकली कहीं स्टोर करना है, लेकिन जो खरीद रहा है और अगर वो इन्वेस्टमेंट के पर्पज से खरीद रहा है, which means they don't really need the physical gold at this point of time, तो हम उनको just like a currency note एक नोट क्यों नहीं दे देते और in some sort of a transaction क्यों नहीं दे देते हैं कि आपको कितना सोना चाहिए, एक ग्राम चाहिए, बढ़िया, ये है एक ग्राम का कॉस्ट, आप हमें वो पैसा दीजिए और हम आपके बिहाफ पे वो गोल्ड सिक्योरली सेफली प्रिजर्व करेंगे। जब कभी भी जब कभी भी आपको वो एक ग्राम सोना बेचना हो, आप हमें फिर से बताइए, आप इंस्टेंटली उसको बेच पाएंगे and you will then have your money. It's like stocks. एक ज़माना था जब स्टॉक्स जब भी आप खरीदते थे तो आपको फिजिकली स्टॉक्स मिलते थे। I don't know how many of you have seen Scam 1992। अगर आपको याद होगा, हर्षद मेहता और जो उसके भाई था, मैं नाम भूल गया हूँ, उनकी एक पूरी पूरी नहीं, बहुत सारे कमरे थे जहां स्टॉक के सर्टिफिकेट पड़े रहते थे। That's exactly how it used to be. But after the Harshad Mehta scam, everything got dematerialized, and that is why demat account. Demat account का मतलब क्या है कि आपके सारी होल्डिंग्स जो हैं वो अब इलेक्ट्रॉनिक हैं। So when you buy a share of any company, you're not getting the physical receipt of that stock. आप डिजिटली उस स्टॉक को खरीद रहे हैं, आपके डीमैट अकाउंट में वो स्टॉक प्रिजर्व्ड है और जब कभी भी आप उसको बेचना चाहते हैं आप उसको तुरंत उसी समय बेच सकते हैं, as long as the market is open and there is a buyer. The exact same way is digital gold. Digital gold is not physical gold, it is the digital form of the investment that you're making. अब digital gold अगर आप खरीदना चाहते हैं तो कैसे खरीदना चाहिए? उसके लिए my recommendation would be Upstox Gold. It is a great digital platform for you to buy digital gold, and here is why you can consider it. Number one, it's 24/7. इसका मतलब ये है कि आप कभी भी, जब कभी भी बेचना चाहें या खरीदना चाहें, आप अपने सोने को बेच या खरीद सकते हैं। There is no market, ऐसे कोई शेयर बाजार नहीं खुलती और बंद होती है। It's forever available. Number two, which is the best thing, 24 carat 99.9% purity. Purity पे क्वेश्चन मार्क नहीं है। You rest assured will know कि आपको जो सोना मिल रहा है वो एकदम खरा सोना है। It is absolutely pure. Another great thing, specially for people who are early investors या यंग इन्वेस्टर्स, आप एक रुपए से स्टार्टिंग सोना खरीद सकते हैं। तो आपकी जितनी भी उस समय पे श्रद्धा है, जितनी भी आपकी उस समय पे हैसियत है, आप वो कर सकते हैं। You can set up a regular monthly investment, जो कि मैं हमेशा प्रपोज करूंगा, हर महीने सेम डेट पर इरिस्पेक्टिव ऑफ द प्राइस आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स करेंगे, because then you will have the discipline and the compounding come through. तो सोने को भी वही लेना है। द गुड थिंग इज कि ये डिजिटल है, इसको हम कितना भी काट सकते हैं। कोई भी एक ग्राम या सिर्फ एक से एक दस, एक चौथाई, एक तिहाई ग्राम नहीं है। It can be endlessly broken. आप जितने पैसे देंगे उसी रेट पर आपको उतना सोना मिल जाएगा, because it's digital. It's 100% secure. जो भी आप सोना खरीदेंगे आपके नाम पर वो सोना सेफली, सिक्योरली प्रिजर्व किया जाएगा in a locker that is maintained by a third party, and that is how you know कि वो एग्जैक्टली सेफ है। Upstox Gold अभी थोड़ी ही दिनों में physical delivery of its gold भी स्टार्ट करने वाली है, विच मीन्स आपने सोना खरीदा है, And you were doing it for investment purposes, लेकिन अब आपको लगता है कि आपकी शादी है या आपके बच्चों की शादी है या आपके भाई बहन की शादी है, whatever the reason may be, और आप उस सोने को फिजिकली नाउ रिसीव करना चाहते हैं। In that case you just have to order and they will physically deliver. ये अभी फीचर लाइव नहीं है लेकिन जल्द ही होने वाला है, which will be a brilliant way for you to actually turn your digital gold into physical gold. And finally, my favorite part, <laughs> no making charges. वो जो पाँच आठ परसेंट हम अपने ज्वेलर को देते हैं और जो वापस बेचते हुए वो कुछ काट लेते हैं क्योंकि ये इम्प्योर है या इसके अंदर पता नहीं कुछ कार्बन डला हुआ है, पता नहीं कितनी कितनी चीज़ों पे हमने वापस अपना वो सोना किया है और हमें लगता था सौ मिलेंगे बट सौ नहीं मिलते थे, अस्सी पचासी इतने ही मिलते थे क्योंकि कुछ ना कुछ कटौती होती रहती थी। None of that is there. You are the owner of 99.9% pure gold. और जितना भी आपका वो digital gold होगा, जब कभी भी आप बेचना चाहते हैं, जो भी उस समय gold का दाम होगा आप उस प्राइस पे बेचेंगे, आपको एग्जैक्टली उतना ही अमाउंट मिलेगा और वो आपने बैंक में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। It's as simple and as clean as that. For all these reasons, Upstox Gold is my recommendation for you to buy digital gold. And I wanted them to give an offer to everyone who's watching this video so as to make it very exciting. And here is the offer. अगर आप Upstox Gold पे अपना digital gold खरीदते हैं तो rupees 51 worth of digital gold will be given to you absolutely free of cost. This is just a great way for you to have something come in. The good thing about gold is कि gold का दाम बढ़ता रहता है। तो जो मैंने आठ, आठ हज़ार रुपये का सोना अपनी शादी पे खरीदा था वो आज पचास हज़ार रुपये का हो चुका है। इसी के चलते जो भी आप आज इन्वेस्टमेंट्स करेंगे वो अगले दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, जितना भी आपका होराइजन है इन्वेस्टमेंट का, उसमें पाँच गुना छः गुना हो जाएगा। And you will be the recipient of that without needing to hold any physical gold, without giving any making charges, without having the doubt कि ये pure है कि नहीं है, certified है कि नहीं है, इसका मिलेगा कि नहीं मिलेगा. All of that is solved through digital gold. Become a smart investor, become a smart citizen, and invest in gold digitally. Ankur Warikoo signing off. अभी के अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि अगर कोई भी नया वीडियो आए आपको उसके बारे में पता चले।